जय हिंद एवरीवन, NTSE Social Science के एक नए चैप्टर में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम NCERT का Overview करेंगे। कौन से चैप्टर का? डेवलपमेंट। कौन से सब्जेक्ट का? Economics का। कौन से क्लास का? क्लास टेंथ का। ठीक सुना आपने। तो Economics के क्लास टेंथ के डेवलपमेंट चैप्टर के बारे में हम समझेंगे कि ये चैप्टर क्या कहता है, इसको पढ़ने के लिए हमें क्या-क्या अपने दिमाग में रखना चाहिए ताकि पढ़ते वक्त हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए। तो डेवलपमेंट बेसिकली बताया गया है कि किसी भी देश का विकास कैसे होता है, किसी भी व्यक्ति की विकास कैसे होती है, किसी राज्य का विकास कैसे होता है, इन सब के बारे में डिस्कस किया गया है। जैसे आप सोचिए कि आप एक पर्सन हैं, ठीक है, आप एक पर्सन हैं, आपकी क्या इच्छाएँ हैं, आप अपने आप अपने बॉडी में या अपने शरीर में जैसे डेवलपमेंट, या फिर अपने फैमिली में डेवलपमेंट, या फिर अपने घर परिवार में डेवलपमेंट किस तरह से चाहते हैं। जैसे कि एक स्टूडेंट क्या चाहता है, वो सोचता है कि मेरा नंबर बहुत अच्छा आ जाए, तो उसके लिए उसका विकास यही है कि अच्छे पोजीशन पे पहुंच जाए। तो इसी प्रकार से अलग-अलग व्यक्ति की अलग-अलग सोच होती है विकास को लेकर। तो सबसे पहले यहाँ पर एक ड-, ये बनाया गया है टेबल, इसमें यही बताया गया है कि जैसे कि लेबर्स के लिए, अ, अ, डेवलपमेंट गोल्स क्या होते हैं, एस्पिरेशन उनकी क्या होती है, इच्छाएं क्या होती है। इसी तरह फार्मर्स, जो बड़े-बड़े फार्मर्स हैं उनकी क्या इच्छाएं होती हैं, एक रूरल वोमेन होती है उसकी क्या इच्छाएं होती है, एक अर्बन अनएम्प्लॉयड यूथ मतलब बेरोजगार युवक की क्या इच्छाएं होती है। तो अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग डेवलपमेंट गोल्स होते हैं। तो सबसे पहले हमें पहले टॉपिक में यही डिस्कस किया गया है। यहाँ पे पहला टॉपिक आता है what development promises different people different goals, मतलब अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग मतलब कि विकास की एक विकास का एक लक्ष्य होता है और विकास का एक मतलब अलग-अलग प्रोमिसेस करते हैं वो अपने आप को उसको फुलफिल करने के लिए। इसके बाद इसके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद income and other goals. Basically जो हम डेवलपमेंट कैलकुलेट करते हैं वो बेसिकली इनकम के अकॉर्डिंग ही करते हैं। जैसे कि भारत में अगर विकास दर कैलकुलेट की जाती है तो वो आय पर डिपेंड करती है, मतलब इनकम सोर्सेज पर या इनकम पर डिपेंड करती है। तो इसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि इनकम और अदर गोल्स व्यक्ति की क्या होती है। क्या सिर्फ पैसा ही व्यक्ति की चाह होती है? बहुत सारी चीज़ें होती है, मटेरियलिस्टिक चीज़ें होती हैं। मनी क्या है, पैसा क्या है, उससे हम सारी चीज़ें खरीद सकते हैं। आपने सुना होगा ना, पैसे से हम बेड तो खरीद सकते हैं, नींद नहीं खरीद सकते। तो इस तरह की चीज़ें हैं। तो वैसे ही चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की गई हैं कि व्यक्ति की क्या-क्या चाह होती है, सिर्फ पैसा है कि अदर गोल्स भी हैं, इसके बारे में इस टॉपिक में डिस्कस किया गया है। उसके बाद नेशनल डेवलपमेंट, ये पूरे भारत का विकास कैसे होता है या फिर किसी भी देश का विकास कैसे आंका जाता है, तो इसके बारे में यहाँ डिस्कस किया जाता है। वही दिखाया गया है कि नेशनल इकोनॉमिक इनकम से हम कैलकुलेट करते हैं कि देश का डेवलपमेंट कितना हो रहा है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा ना कि भारत विकसित देशों में कैलकुलेट किया जाता है, अरे सॉरी विकासशील देशों में। विकसित देश वो होते हैं जो फुल्ली मतलब कि डेवलप्ड कंट्रीज है, जैसे अमेरिका हो गया, रूस हो गया, चाइना हो गया, ये लोग डेवलप्ड कंट्री में काउंट किए जाते हैं। जबकि इंडिया क्या है, मतलब कि प्रोसीड कर रहा है, अभी अभी डेवलपमेंट की तरफ आगे बढ़ रहा है, अभी पूरा डेवलप्ड नहीं है, फुली डेवलप्ड नहीं हुआ, क्योंकि हम लोगों ने बहुत सारे फेजेज अपनी लाइफ में देखे। 1947 में हमें आज़ादी मिली, उसके बाद धीरे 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 हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ्स हुए, 1991 में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए, फिर उसके बाद आप फिलहाल देख रहे होंगे कि अलग-अलग तरीके से गवर्नमेंट्स जो है वो इस ग्रोथ को, डेवलपमेंट को बढ़ाने के लिए आगे प्रयास कर रही है। ठीक है, आज सुबह मैंने एक शॉर्ट्स भी बनाया था जिसमें आपको बताया था कि इंडिया का जो जीडीपी है, GDP is different thing and development is different thing, but मैंने वहाँ पे आपको बताया था कि भारत का जीडीपी है पहले की अपेक्षा बढ़ रहा है, लेकिन ये कैलकुलेट किया गया है पिछले साल के क्वार्टर पर, इस साल के क्वार्टर पर ये कैलकुलेट नहीं किया गया था। ठीक है, तो ये सारी बातें हैं, इसके बारे में आप जब इकोनॉमिक को स्टडी करेंगे तो चीज़ें आपको समझ में आएंगी क्या क्या कैसे कैसे होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है how to compare different countries और स्टेट्स। अलग अलग देशों में या अलग अलग राज्यों को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं कि किसका डेवलपमेंट ज़्यादा हुआ है, किसका डेवलपमेंट कम हुआ है। तो ये बारे में, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया और वो बेसिकली बताया गया है कि आप इनकम के अकॉर्डिंग ही चीज़ों को कैलकुलेट कर पाते हैं कि कहाँ की, मतलब कि पर कैपिटा इनकम मतलब होता है कि हर पीपल की इनकम कितनी है साल भर की, वो कैलकुलेट की जाती है। उसके अकॉर्डिंगली हम देखते हैं कि कौन से देश में ज़्यादा आय है लोगों की, कौन से देश में कम आय है। अब ये देखो, एक जैसे कि यहाँ पे एक ये फिगर बनाया गया, ये फिगर बता रहा है कि जैसे कि एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे ना तो ज़्यादा गरीब है ना तो ज़्यादा अमीर है, सब लोग मिल बांट के रह रहे हैं। बट एक ऐसी भी कंट्री है जहाँ पर अमीर है ऐसा कि क्या किया है, दो कुर्सी यहाँ पर है, इसमें बेचारे चार गरीब शेयर कर रहे हैं और एक अमीर आया, उसने चार कुर्सियाँ खरीद ली और चारों पर लेट के बैठ रहा है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई ताकि आपके अंदर एक इंटरेस्ट बना रहे और चीज़ें भी आपको समझ में आए। नेक्स्ट टॉपिक है इनकम एंड अदर क्राइटेरिया। क्या इनकम के अलावा भी अदर क्राइटेरिया हैं डेवलपमेंट को कैलकुलेट करने के लिए? बिल्कुल हैं, उसको आप जब डिस्कस करेंगे, जब पढ़ेंगे चीज़ें तो आपको समझ में आएंगी। यहाँ पे एक एग्जांपल दिया गया है हरियाणा, बिहार और केरला का पर कैपिटा इनकम दिया है कि मतलब एक व्यक्ति की पर ईयर आय कितनी है। तो हरियाणा में निकल के आती है एक लाख अस्सी हज़ार के आसपास, केरला में निकल के आती है एक लाख तिरसठ के हज़ार के आसपास और बिहार में निकल के आती है चौंतीस हज़ार चार सौ रुपये के आसपास। तो यहाँ से हमें चीज़ें समझ में आती है कि बिहार के लोगों की प्रति व्यक्ति आय काफ़ी कम है, लगभग वो तीन हज़ार रुपये महीने ही कमा पा रहे हैं, जबकि हरियाणा के लोग कितना कमा पा रहे हैं, लगभग पंद्रह से एक लाख अस्सी हज़ार की बात हो गई तो ये तुम्हारा पंद्रह हज़ार के आसपास हो गया। इसी तरह केरला भी लगभग हो गया तेरह चौदह हज़ार। तो ये है कि पर कैपिटा इनकम वहाँ ज़्यादा है, यहाँ कम है। तो इस इस हिसाब से ग्रोथ देखा जाए या डेवलपमेंट देखा जाए तो हरियाणा में ज़्यादा दिखाई देगा आपको और बिहार में कम दिखाई देगा। तो इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है, इसको आप पढ़ेंगे तो चीज़ें आपको समझ में आएंगी। पब्लिक फैसिलिटीज़ मतलब कि डेवलपमेंट, मैंने कहा ना कि it does not depend कि ओनली मनी आप कैलकुलेट करके पर कैपिटा इनकम ही लोगों का कैलकुलेट करके आप पता कर लेंगे कि इस राज्य का डेवलपमेंट हुआ। वहाँ पे हेल्थ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है, शिक्षा कितनी तेज़ी से बढ़ रही है, ग्रोथ रेट कितना तेज़ी से बढ़ रहा है, साक्षरता के साथ मतलब कि मेल फीमेल का रेशियो कैसे है बैलेंस किया जा रहा है, मतलब कि भ्रूण हत्या कितनी कम हो रही है, बच्चे कुपोषित कितने कम हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें भी अगर कैलकुलेट, ये सारी चीज़ों को भी हम ध्यान देते हैं, उसके अकॉर्डिंगली हम कैलकुलेट करते हैं कि डेवलपमेंट कितना हो रहा है और कहाँ हो रहा है और कैसे हो रहा है। ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई है। तो पूरा चैप्टर इसी प्रकार से आपको बताया गया है, कुछ अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स दिए गए, इनको पढ़ेंगे आप। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है ये, इसके ये जो बॉक्सेस में लिखे रहते हैं, आपके NTSE के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इसको जरूर पढ़ा करिए। जो डाटाज वगैरह होती हैं एक बार देख लिया करें, डाटा रटना जरूरी नहीं है, बट डाटा को पढ़ लिया करें, चीज़ें वहाँ के आपको समझ में आ जाएंगी। अगला टॉपिक है सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट, मतलब हमें सस्टेन की कैसे हम डेवलपमेंट को सस्टेन कर पाएंगे या कैसे हमने कैसे हमने इसको पाया है और कैसे इसको आगे तक हमें चलाना है, ये सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। एक एग्जाम्पल दिखाया गया है ग्राउंड वाटर इन इंडिया। पहले लोग पानी जो है कहाँ से निकालते थे, कुएं से निकालते थे बाल्टी को डाल के अंदर, लेकिन आज आप लोग आसपास कहीं कुआं वगैरह नहीं देख पाए। तो ये दिखा दे दिखाता है कि हाँ डेवलपमेंट हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। इसके अलावा आप लोगों ने आज देखा होगा कि बहुत सारी मतलब फैक्ट्रियां लग गई हैं, अलग-अलग तरीके से हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज निकाल रहे हैं ज़मीन के अंदर से, तो बहुत सारी ये ये भी आपके बताते हैं कि डेवलपमेंट जो है चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, ठीक है। तो इसके बारे में चीज़ें डिस्कस की गई हैं। उसके बाद आप NCERT की एक्सरसाइज लगाइएगा, चीज़ें आपको अच्छी लगेंगी, चीज़ें समझ में आएंगी। जब आप पूरे चैप्टर की रीडिंग कर लेंगे, एक से दो दिन लगेंगे इस चैप्टर को कंप्लीट करने में, तो अच्छे तरीके से इसको कंप्लीट करिएगा। Economics का ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके लिए। बेसिकली ये आपको एक अच्छा नॉलेज भी देता है और इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं जो आपको हेल्प करने वाले हैं। अब इसके DPP आपको कहाँ मिलेगी? DPP आपको इसको टेलीग्राम पर मिलेगी। बेसिकली मैंने DPP ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुकी है, पीपल कर दिया है। पीपल एज रिसोर्सेज के साथ मैंने डेवलपमेंट भी उसमें डाल रखा था, क्योंकि मेरे पास जो रिसोर्स अवेलेबल है उसमें दोनों चैप्टर एक साथ दिए गए थे। तो वो DPP मैं फिर से आपको मार्क कर दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद उसको अटैम्प्ट जरूर करिएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें आपको बहुत बेहतर समझ में आई होंगी। अब आपको NCERT को पढ़ने में दिक्कत उतनी नहीं होगी जितनी पहले होने वाली थी, ठीक है। तो यहीं पर मैं आपको छोड़ता हूँ, फिर मिलेंगे अगले किसी NTSE के Social Science के वीडियो में, जिससे आपको NTSE की तैयारी करने में कोई भी दिक्कत ना आए। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Bye bye, take care, love you all and जय हिंद।